हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I really hope मेरे सारे फ्रेंड्स बहुत अच्छे होंगे। तो मैं लेकर आई हूँ दिवाली की डेकोरेशन के लिए तीन ब्यूटीफुल से सिंपल इजी DIY जिन्हें आप बना सकते हैं, जो घर पर पुरानी पड़ी सीडी होती है और कार्डबोर्ड होता है। तो हम बनाने वाले हैं रंगोली और इन्हें ना आप कई तरीकों से इस्तेमाल कर सकते हैं दिवाली की डेकोरेशन में। आजकल आपने देखा होगा मार्केट में ऑनलाइन ऑफलाइन ना बनी बनाई रंगोलियां बहुत मिलती हैं, लेकिन काफ़ी महंगी होती हैं, लेकिन आप इन्हें घर पर बहुत ही आसानी से कम बजट में आप बना सकते हैं। तो आ, हमने तीन DIY किए हैं, लेकिन इन्हें मैं अलग अलग तरीके से कैसे कैसे आप डेकोरेट कर सकते हैं वो भी आपके साथ में शेयर करूंगी। तो सबसे पहले DIY के लिए मैंने यहाँ पे कार्डबोर्ड लिया है। हमने इसे सर्कल कट करके ना दिया की शेप में हमने इसको बनाया है। तो यहाँ पर ये दिया और बाती इस तरीके से बन जाएगी और इसको हमें इसमें फिक्स करना है, लेकिन पहले हम इसमें ना लेस लगा लेंगे। ये देखिए हमारा ये दिया बन गया है। तो हम बनाने वाले हैं चार। तो यहाँ पर मैंने फेविबॉन्ड ग्लू लिया है, उससे मैं यहाँ पर लेस चिपकाने वाली हूँ। आपके पास कोई भी कलर की लेस होगी आप उसे जो है चिपका सकते हैं। इससे ना इसका बॉर्डर बन जाएगा। और मैं यहाँ पे गोल्डन कलर की जो है ये गोटा लेस है ना, ये मैं लगा रही हूँ। इससे जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। फेस्टिवल में ना थोड़े से गोल्डन, सिल्वर और कलरफुल चीज़ें अच्छी लगती हैं, तो मैं इन्हें कलरफुल बनाने वाली हूँ। और मेरे पास ना कलरफुल पॉम पॉम थे, उन्हें मैं इसमें लगाऊंगी। तो यहाँ पर हमने जो है जो गोल्डन कलर की लेस है उसको हमने चारों तरफ इस तरीके से इसके जो कॉर्नर्स में है आउटलाइन हमने दे दी है। और अगर आपके पास लेस नहीं है, आप मोतियां हैं तो मोतियों से भी लगा सकते हैं, या फिर मिरर से आपके पास तो साइड में सारे मिरर लगाकर भी बहुत ही सुंदर लगेगा ये। और मिरर से क्या होता है, जब लाइट जलती है ना तो लाइट का इफेक्ट पड़ता है इसमें और इससे ये और ज़्यादा अच्छा लगता है जब भी आप किसी में भी मिरर का वर्क करते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास कलरफुल पॉम पॉम है, इन्हें मैंने इसमें लगा दिया है और बस सिंपल ये बन गया है हमारा पहला DIY। तो इन्हें मैं अभी आपको रंगोली बनाकर मैं दिखा रही हूँ कैसे हम इसे यूज़ कर सकते हैं। आप इसे अपने सेंटर टेबल में, डाइनिंग टेबल में या फिर अपने कहीं पर भी फर्श में आप इसको लगा सकते हैं, मंदिर के एरिया में आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हमने एक बीच में इस तरीके से दिया लगाकर और चारों तरफ से बना दिया है। तो एक रंगोली जो है बनकर तैयार हो गई है। और इसको हम और तरीकों से भी मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे कैसे हम इसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये जितना भी सामान मैंने यहाँ पे यूज़ किया है, इसे ना आप एक बार ले लेते हैं तो काफ़ी सारे DIY जो है आप लोग बना सकते हैं। मैंने इन्हीं से ही कितने सारे DIY आप लोगों के साथ में भी शेयर किए हैं। तो एक बार का खर्चा है, आप लेकर बना सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से वॉल के कॉर्नर में एक लाइन करके भी आप बना सकते हैं। ये मैंने इस तरीके से आपको एक आइडिया देने के लिए मैंने बनाया है। और जो बीच में मैंने TeaLight रखे ना होल्डर, वो मैंने जो पुरानी सीढ़ियाँ होती हैं उनसे मैंने बनाया है। लास्ट ईयर मैंने ये वाला DIY बनाया था और आज भी हम जो है पुरानी सीढ़ी से आपके साथ में जो है TeaLight होल्डर हम बनाएंगे। तो यहाँ पर मैं तीसरा आपको आइडिया दे रही हूँ कि ये जो हमने दिए बनाए हैं इसको जो आपके पास इस तरीके की, देखिए दिवाली पे तो सभी के घर में गेंदा वाली जो प्लास्टिक वाली जो गेंदे वाली माला होती है सभी के घर में होती है। जो भी पुरानी आपके पास लटकन है उसमें चिपका दीजिए, अगर नहीं है तो मोतियां वगैरह लगा के आप जो है माला बना दीजिए और उसमें इस तरीके से लगा दीजिए। ये हमारा DIY जो है कैसा लगा आपको बताइएगा ज़रूर। सेकेंड DIY के लिए मैंने यहाँ पे स्क्वायर शेप में कार्डबोर्ड लिया है और वेलवेट का कपड़ा लिया है। तो फेविबॉन्ड से हम ये वेलवेट का कपड़ा इसमें चिपका लेंगे। आप कोई भी कलर का कपड़ा आप इसमें चिपका सकते हैं या फिर आप इसमें एक्रिलिक जो पेंट होते हैं वो भी आप कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने आर्टिफिशियल वाली जो प्लास्टिक की गेंदे की माला होती है उसके फूल लिए हैं और कुछ मैंने पॉम पॉम और गोटा वाले फ्लावर लिए हैं। इन्हें हम चिपका लेंगे कुछ इस तरीके से। और आप चाहे तो पूरे पॉम पॉम लगाकर भी आप बना सकते हैं, पर ये जो पुरानी माला होती है मैंने सोचा इसको दोबारा से जो है यूज़ करके, ये ख़राब भी हो गई थी, कुछ फूल ना इसमें जो है ख़राब हो गए थे, तो मैंने इनको निकाल के मैंने सोचा चलिए कुछ बना देते हैं। तो यहाँ पे हमने स्वास्तिक बना दिया है। आप अपने हिसाब से सर्कल बनाना चाहते हैं सर्कल बना सकते हैं। और ये बिल्कुल मैंने अमेज़ोन में मैंने देखा था यही वाला डिज़ाइन और काफ़ी महंगा था, छः सौ या सात सौ का ये वाली रंगोली थी स्वास्तिक वाली। बिल्कुल मैंने उसी से ही जो है देखकर मैं ये डिज़ाइन बना रही हूँ यहाँ पर। और यहाँ पर चारों तरफ जो है हम इसमें भी लेस लगा देंगे, एक बॉर्डर हम इसको दे देंगे ताकि फिनिशिंग अच्छी लगे। उसके बाद मैंने यहाँ पर जो है मेरे पास इस तरीके के गोटा पट्टी वाले फ्लावर थे, ये मैंने लगा दिए हैं। इसकी जगह आप कुछ भी लगा सकते हैं। अगर आपके पास फ्लावर हैं आर्टिफिशियल उन्हें भी आप लगाएंगे तो बहुत सुंदर लगेगा। और ये येलो में पिंक बहुत ही खिलकर आ रहा है क्योंकि फेस्टिवल में ना ब्राइट कलर बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो ये हमारा DIY बन गया है। अभी इसके और भी हम बनाएंगे। तो यहाँ पे एक मैंने जो है स्क्वायर में मैंने एक कार्डबोर्ड लिया है, उसको भी मैंने जो है इस तरीके से कट कर लिया है। आप वीडियो में देख सकते हैं। फेविकॉल से मैंने यहाँ पर इसमें इसके ऊपर भी मैंने सेम वही वेलवेट वाला कपड़ा मैंने इसमें चिपका दिया है। इसके बाद हम इसके बॉर्डर में लगाने वाले हैं पॉम पॉम। तो यहाँ पर आप बॉर्डर में आप चाहें तो लेस का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो बीड्स होती हैं उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पर बीच में मैं यहाँ पर ये जो मोतियों वाला रिंग है, ये मैं लगा रही हूँ। तो मैंने ये एक बार पैकेट लिया था, काफ़ी सारे हैं तो मैंने बहुत सारे DIY मैंने यूज़ कर लिया है। तो ये हमारी जो है रंगोली बनकर तैयार है। अब इन्हें हम डेकोरेट करके दिखाएँगे। तो ये पहला आइडिया है, इस तरीके से आप लगा सकते हैं। सेम ये वाला डिज़ाइन रंगोली में आपको अमेज़ोन में भी मिल जाएगा, जो कि 600-700 रुपये का उसमें एमआरपी लिखा हुआ था। इसके बाद मैं आपको दूसरा आइडिया दिखा रही हूँ, इस तरीके से भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये आपकी क्रिएटिविटी है, आप कैसे कैसे इसको यूज़ कर सकते हैं। और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी, जैसे छोटे बच्चे हैं, अगर आपके घर में डॉगी है तो डर रहता है ना ख़राब होने का, ये बिल्कुल भी नहीं होगा। और इस तरीके से ना दिवाली में टाइम भी कम होता है तो आपने अगर रंगोली बना के रखी हुई है तो आप फटाफट से इन्हें लगा भी सकते हैं, ख़राब होने का बिल्कुल ही डर नहीं है। तो कैसा लगा आपको ये वाला आइडिया बताइएगा ज़रूर। तो चलिए देखते हैं आज का लास्ट एंड थर्ड DIY. तो यहाँ पर हम सीढ़ी का इस्तेमाल कर रहे हैं। हमारे घर में सीढ़ियाँ पड़ी होती हैं पुरानी, जो बिल्कुल भी यूज़ में नहीं आती हैं, तो इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। और मैंने कई सारे DIY आप लोगों के साथ में शेयर किए हैं, तो इस तरीके से मेरे घर में तो अब बिल्कुल ही ख़त्म हो गई हैं। तो मैंने यहाँ पे बुकरम कट करके इसमें चिपका लिया है ताकि इसमें कलर अच्छे से हो। अगर आप डायरेक्ट कलर करेंगे ना तो नहीं हो पाएगा। बुकरम नहीं है तो आप नॉर्मल कोई भी कपड़ा इसमें चिपका सकते हैं। इसके बाद मैं यहाँ पर कुछ ये सामान है, इन्हें मैं यहाँ पे चिपकाने वाली हूँ। तो ये मैंने एक बार जो है सदर किनारी नहीं, चांदनी चौक में किनारी बाज़ार है, वहाँ से मैंने लिए थे। तो ये जो मैं इसमें चिपका रही हूँ ना, ये वाले डिज़ाइन के फिफ्टी रुपीज़ का पैकेट था, मैंने आपके साथ में पहले भी शेयर किया था। तो वहाँ पर होलसेल मार्केट है, आपको बहुत अच्छा सामान मिल जाता है। तो एक बार आपने ले लिया ना तो बहुत सारे DIY में आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो मैं हर साल ही दिवाली के लिए कुछ ना कुछ डेकोरेट करती हूँ और DIY मैं आपके साथ में शेयर करती रहती हूँ। तो ये कुछ पिछले साल के थे, उससे पहले के साल के थे, कुछ मैं अभी लेकर आई। तो इस तरीके से मिक्स एंड मैच करके जो है मैं कुछ ना कुछ इसमें जो है बना लेती हूँ। तो आप चाहें तो यहाँ पे लेस, पॉम पॉम उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास ये मोतियों वाली माला थी तो मैं इसके चारों तरफ इसको लगा दूंगी और ये बहुत ही प्यारा सा जो है हमारा TeaLight Holder हमने बनाया है। तो यहाँ पर मैंने इसमें पिंक कलर का मैं इसके ऊपर इस तरीके से लगा रही हूँ और ये बहुत ही ब्राइट कलर है, बहुत ही सुंदर लगते हैं इस तरीके के दिवाली पे। और यहाँ पर हम मोती लगा देंगे। तो यहाँ पर सीडी से ना मैंने पिछले साल भी आप लोगों के साथ में शेयर किया था, उसमें हमने क्ले पुट्टी से हमने डिज़ाइन किया था और मिरर लगाया था, वो भी बहुत सुंदर लगता है। अभी यहाँ पर भी मैंने उससे डेकोरेट किया है, तो आप वो वाला भी आप बना सकते हैं। उस वीडियो का लिंक मैं ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो यहाँ पर मिरर अगर आपके पास सेंटर के लिए नहीं है ना तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमें दिया रखना है तो ये वैसे भी नहीं दिखेगा। तो चलिए इस कॉर्नर को डेकोरेट करते हैं। तो यहाँ पर सिंपल सी डेकोरेशन है, मैंने जो गेंदे वाली आर्टिफिशियल माला है वो लगाई।
इसको हाइट देने के लिए मैंने यहाँ पे बाउल रखा है और आर्टिफिशियल वाली जो कैंडल्स होती हैं वो मैं यहाँ पे लगाऊँगी। तो ये देखिए सिंपल सी डेकोरेशन है, लेकिन देखने में बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। इस तरीके से आप ना हर एक कॉर्नर को खूबसूरती से सजा सकते हैं और अगर आपने अपने हाथों से कुछ बनाते हैं तो उसकी ना खुशी बहुत ही अलग ही होती है। तो ये कॉर्नर रेडी हो गया है। आगे भी ना आ, मैं आपके साथ में दिवाली के बहुत सारी डेकोरेशन के आइडियाज़ में शेयर करूँगी। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा लगा कर दिखा रही हूँ कि इस तरीके से आप जो है इन कैंडल्स होल्डर को यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही ब्राइट कलर के हैं तो देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। इसके Backdrop पे जो हमने दिया बनाया था लटकन वाले, वो मैं यहाँ पर लगा दूँगी इस तरीके से। आप चाहें तो उसको वॉल पे वैसे भी दिया जो हमने बनाया है उसको चिपका सकते हैं बिना लटकन के भी। I hope आज का ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो, अच्छा लगा हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye lots of love.